तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बच्चों से लेके बड़ों की पसंदीदा cup cake की रेसिपी और आप इसे बिना मोल्ड, बिना बटर, बिना ओवन और बिना अंडा के बहुत ही आसानी से बना के तैयार कर सकते हैं और ये खाने में बड़ी ही टेस्टी लगती हैं। तो आइए देखते हैं इन्हें कैसे बनाते हैं। कप केक्स बनाने के लिए सबसे पहले मिक्सिंग बोल में हम ऐड करेंगे आधा कप दही। कोशिश कीजिएगा यहाँ पर फ्रेश दही लेना है। साथ ही में one fourth cup refined oil add कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे आधा कप पिसी हुई चीनी और फ्लेवर के लिए इसमें आधा चम्मच मैं इलायची ऐड कर रही हूँ और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। और ये देखिए यहाँ पर सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स करके मैंने ले ली हैं। अभी बोल में हम ऐड कर देंगे एक कप मैदा। आप यहाँ पर गेहूं का आटा भी ले सकते हैं और मैदा को छान कर लीजिएगा। साथ ही में इसमें आधा चम्मच बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे और one four teaspoon baking soda, one four teaspoon दूध ऐड कर देंगे और एक ही डायरेक्शन में सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। ध्यान देना है बैटर में किसी भी तरह की गुठली नहीं रहनी चाहिए और एकदम स्मूथ बैटर बनके तैयार हो। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा बैटर है बनके तैयार हो चुका है। इसका टेक्सचर कुछ इस तरीके का है। तो अभी मैंने लिए हैं यहाँ पर पेपर कप्स, ये इजीली मार्केट में कहीं पर भी मिल जाते हैं और इनमें cup cake बहुत अच्छे बनते हैं। तो अभी हम इसे थ्री फोर्थ फिल कर देंगे। तो ध्यान देना है थ्री फोर्थ ही फिल कीजिएगा, अगर आप ओवर फिल कर देंगे तो इसमें से बैटर निकलने लगेगा। तो यहाँ पर मैंने थ्री फोर्थ इसको फिल कर दिया है और अभी मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ पिस्ता और बादाम। इससे ना cake देखने में बड़े ही मज़ेदार लगेंगे। आप चाहें तो चॉकलेट चिप्स वगैरह भी डाल सकते हैं और मैंने तो इन्हें कप केक्स में बनाया है, आप इसे स्टील की कटोरी में भी बना सकते हैं। तो अब हम चलते हैं इन्हें बेक करेंगे। तो बेक करने के लिए मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है और इसमें इस तरीके का बायरेक स्टैंड रखा है। आप बायरेक स्टैंड की जगह प्लेट वगैरह भी ले सकते हैं और एक एक करके जो भी मैंने कप्स फिल करके तैयार किए हैं वो इसमें रख देंगे। तो जितनी भी आपकी कढ़ाई पतीले में जगह हो उस हिसाब से रख दीजिए और इसे कवर कर देंगे। अभी मैं साइड में एल्युमिनियम फॉइल लगा रही हूँ, इससे क्या होगा, इसमें से जो भी स्टीम निकलेगी वो बाहर नहीं आएगी और cake अच्छे बेक होंगे। तो मैं इन्हें ऐसे ही छोड़ दूँगी बीस से पच्चीस मिनट के लिए धीमी गैस पर। बीस से पच्चीस मिनट के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे cup cake काफ़ी अच्छे से बेक हो चुके हैं और इस तरीके से मैं चेक कर रही हूँ तो बैटर बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। तो यहाँ गैस को बंद करेंगे और इन्हें रूम टेम्परेचर पर हल्का ठंडा करेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर cup cake को सर्व करके ले लिया है और देखने में बहुत ही मज़ेदार लग रहे हैं। और अब मैं आपको एक cup cake कट करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितना सुपर सॉफ्ट cup cake हमारा बनके तैयार हुआ है और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपके घर में व्हिपिंग क्रीम वाला cake पसंद नहीं करते तो आप इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।